राम राम जी सारे देशवासियों ने प्यार भरा बड्डा ने प्यार भरी प्रणाम, छोटा ने प्यार भरा राम राम। मैं अंजू मलिक फिर से एक बार अपनी Haryanvi desi rasooi में आप सबका स्वागत करती हूँ। और जी आज मैं मेरे हरियाणा का फेमस hara saag, sarson ka saag अपने देसी स्टाइल में बनाऊंगी। आप देखिए, इसके लिए चाहिए मुझे पालक, sarson और जी ये कुछ मेथी ली है मैंने थोड़ी सी एक मुट्ठी के करीब, और ये हरा चना। आज हम जो साग बना रहे हैं बिना बथुए के बनाएंगे, जो कि सिर्फ पालक, sarson और मेथी से बनाएंगे। और इसको मैंने खूब बढ़िया तरीके से धो लिया है, तीन से चार बार इसको भी धोने की सबसे बहुत ही ज़रूरी स्टेप होता है। अगर आपने अच्छे से धोया नहीं तो उसमें मिट्टी रह जाएगी और करकराहट रह जाएगी और फिर सारे साग का नाश हो जाएगा जी कती। तो तीन से चार बार बहुत अच्छे तरीके से धोए। मेरी पहली वीडियो में मैंने बताया कि sarson को साग को कैसे धो सकते हैं हम बहुत ही अच्छे तरीके से। और अब इसको मैं इस तरीके से अच्छे तरीके से बारीक बारीक काट लूँगी। बहुत से मेरी बाण मोटा मोटा काट कर उसने मिक्सी तो पीस दे हैं, पर जी जो स्वाद बिना मिक्सी में पीसे, बिना हैंड ब्लेंडर से पीसे, घुटने घुटा हुआ साग जो बनता है ना, उसकी बात ही अलग वो है। तो ये मैं तो बारीक बारीक काट लेती हूँ इस तरीके से। और दरात से भी काटते हैं हमारे गांव में, तो जी दरात होता है उससे काटते हैं, मैं चाकू से ही काट रही हूँ। और ये सारे ये चीज़ें काट ली हैं। sarson की बारी आती है। sarson का जो पिछले वाला हिस्सा है इसको नहीं काटना होता, ये बात आपको कोई भी नहीं बताएगा, जो कि मैं आपको इस वीडियो में बता रही हूँ। sarson ka saag जो होता है पारंपरिक तरीके से इसी तरीके से बनता है। अगर हम sarson को पूरा काट लेते हैं तो बकबका स्वाद आता है, कड़वापन आ जाता है साग में, जो एक अजीब सा स्वाद होता है, अच्छा नहीं लगता है। तो इस तरीके से आप साग बनाएं, इस चीज़ का ध्यान रखें। sarson के जो पत्ते आप काटें तो पिछले वाला हिस्सा निकाल दें एक उंगली के बराबर के करीब। अब इसको बारीक बारीक काट लेंगे। और जी यो भी हमने, हम छोटे छोटे थे, हमने अपनी दादी से और भाई सासू माँ से, माँ से सीखा है। जो पारंपरिक तरीके से साग बनता है हरा साग, उसकी बातें न्यारी हो है जी। आप एक बार इस तरीके से साग बना लेंगे ना तो जी दस दिन तक जीभ से स्वाद नहीं जाएगा और पूरे जाडा न्यू साग बनाओगे। ये सारा साग मैंने काट कर तैयार कर लिया है। अब आती उबालने की बारी। ये मैंने कुकर ले लिया है। एक साथ तो जी सारा आवेगा नहीं, इसका भी तरीका होता है, पानी नहीं डालना होता उबालते समय। मैंने थोड़ा थोड़ा ये साग डाल दिया। अब मैं इसको क्या करूँगी, ढक दूंगी। डाल के ऐसे फुल भर जाए जो कुकर में, अब और तो जगह है नहीं तो इसको थोड़ा ढक देंगे, फिर ये भाप बन के नीचे बैठ जाएगा। इसी तरीके से सारा साग मैं इसमें डाल दूंगी। और जो साग होता है बहुत ही हेल्दी होता है, इसमें जो है हमारी कैलोरीज बहुत कम होती है और फाइबर बहुत अधिक होते हैं इसमें, और पौष्टिक तत्व, कैल्शियम, पोटेशियम जो कि हमारी हड्डियों के लिए बहुत अच्छा रहता है। और इसकी तासीर गर्म होती है, बहुत ही बढ़िया रहा है सर्दियाँ में साग। पर बना सब है, सही तरीका नहीं पता। आज मैं वही सही तरीका आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, सारा अनुभव इसमें डालूंगी अपना। ये लिया मैंने एक दो चम्मच बाजरा। बाजरा बहुत ही बढ़िया रहता है और ये हमारे गांव में तो ऐसे ही बनता, आप एक बार ज़रूर बनाएं। इसको मैंने भिगो दिया था और धो के पानी निकाल के ये मैंने साग के अंदर ही डाल दिया उबालते समय।
इससे क्या होता है, बाजरे से एक तो जो साग घुटा हुआ नहीं बनता ना, वो बन जाता है और बहुत ही अलग स्वाद आता है, मज़ेदार। ये मैंने डेढ़ अदरक इंच का ये टुकड़ा जो कद्दूकस कर लिया था और आधी चम्मच के करीब पानी डाला है सिर्फ। एक चम्मच देसी घी उबालते समय ही डाले। देसी खाना हो, हरा साग हो और घी ना हो तो जी मज़ा ही ना आवे। एक चम्मच ये मैंने आधी चम्मच हींग डाल दी है। ये चीज़ें अदरक, हींग, घी उबालते समय डाल लें ज़रूर, और अगर बाजरा ना है तो ऐसे भी बना सकते हैं। अब मैंने दो चम्मच ये बड़े वाली मक्के का आटा लिया है। मक्के के आटे की जगह आप बाजरे का आटा डाल सकते हैं और जी ये बेसन भी डाल सकते हैं। इसको हम कहते हैं आलन, जी खट्टा घोलना कहते हैं। पहले मैं सबसे पहले इसको हल्का सा भून लूँगी, इससे कच्चापन निकल जाएगा और दाना दाना फूल जाएगा। ये देखिए मैं इस तरीके से धीमी आंच पे मैं इसको भून लूँगी। अब मैं इसको निकाल लेती हूँ और साग में भी मेरी तीन से चार सीटियाँ आ गई है। खट्टा घोलने के लिए चाहिए मुझे ये सीत बटर मिल्क, बटर मिल्क ले लें आप और इसको अच्छे तरीके से मिला लें। गांठें ना हो इस चीज़ का ध्यान रखें, ना तो साग में गांठ पड़ जाएंगे आपके। इस तरीके से इस खट्टे को हम घोल लेंगे। ऐसा करने से, ये खट्टा घोलने से जब हम साग में डाल के पकाते हैं ना, बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है। और ये देखिए कितना बढ़िया, उबालते समय पानी बिल्कुल नहीं डाला था। ये देखिए खुद सब्जियों ने जो है जो भी पत्तेदार सब्जियां थी सारा पानी छोड़ दिया है और इस पानी को फेंकना नहीं है, इस पानी को हम इसी साग में इस्तेमाल करेंगे जी। बहुत ही हेल्दी है। आप साग इस तरीके से बनाएं और एक बार खाएं और अपने दोस्त और फैमिली को, खासकर मेहमानों को ज़रूर खिलाएं। हर बार यही कहेंगे कि जी वही sarson ka saag बना दो। मैं लूँगी अब रई मथनी, इससे हम इसको इस तरीके से फेंटेंगे जैसे मैं कर रही हूँ। इस तरीके से हमें इसको फेंटना है, घुमा घुमा के फेंट लेंगे। आप इस तरीके से देखिए, जिस तरीके से मैं कर रही हूँ ना, इसी तरीके से हम फेंटें। चार से पाँच मिनट हम इसको फेंटेंगे ऐसे। और मैंने इसमें ये खट्टा जो मैंने बनाया था ये डाल दिया और इस ऐसे ही मैं इसको मथ लूँगी अच्छे तरीके से। बहुत सी मेरी बाण है जी हैंड ब्लेंडर चलाते हैं इसमें। अगर हैंड ब्लेंडर भी आपको चलाना है तो एक सेकंड के लिए चलाएं और फिर हटा लें, एक सेकंड के लिए चलाएं फिर हटा लें। दो से तीन बार ही करें, ये नहीं कि एक ही साथ में, फिर वो एकदम लाई सा हो जाता है, वो अच्छा नहीं लगता एकदम पतला होने के बाद। और अब जो पानी था मैं इसको साइड में रख देती हूँ और गैस ऑन कर लेंगे हम मीडियम आंच पे। अब इसको गैस पे रख के ही पकाना है। हालांकि मैंने जो मेरा आटा था मक्के का, मैंने उसको हल्का भून लिया था, तो उससे कच्चापन कम हो गया होगा बिल्कुल उसका, तो कच्चा कच्चापन आता नहीं। तो अब इसको मैं पकने देती हूँ। ये पानी मैंने इसी में डाल दिया और इसी तरीके से मैं मथनी से इसको हिलाती रहूँगी, घोटती रहूँगी और ये पकता रहेगा। तब तक इसका जी हम तड़का छोक तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैंने तीन प्याज ले लिए, बारीक बारीक काट लिए हैं, लहसुन, हरी मिर्च। लहसुन बहुत ज़रूरी है, जिसमें आठ से दस कली मैंने ली हैं। जैसा आप खाएं वो ज़रूर डालें लहसुन साग में, लहसुन, अदरक और जी घी, ये तीन चीज़ मेन होती हैं। और अब मैंने चुटकी भर नमक डाल दिया है, एक चम्मच सरसों के तेल पका लिया था मैंने, और जीरा डाल दिया है। अब लहसुन और ये जो हरी मिर्च थी इनको मैंने डाल दिया और एक दो मिनट हम इनको चलाएंगे। बिल्कुल धीमी आंच पे पकाना आपको, जो ये छोक अब बना रहे हैं इस चीज़ का ध्यान रखें। और आप चाहो तो इसमें टमाटर भी डाल सकते हो, लेकिन मैं नहीं डाल रही क्योंकि जो मेरा सीत था ना जी वो खट्टा था। अगर आपकी दही या सीत जिसमें आप खट्टा बना रहे हैं अगर खट्टा है तो टमाटर डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और अगर नहीं है खट्टा और दही नहीं है तो आप इसको जो खट्टा बनाया था मैंने मक्के के आटे का या बेसन को पानी में भी घोल सकते हैं आप, लेकिन मेरे पास तो खट्टा सीत था उसी में घोला है मैंने, और इसलिए मैं टमाटर नहीं डाल रही हूँ। अगर आप ये चीज़ें नहीं है तो आप इस टाइम पे दो टमाटर पीस के डाल दें साथ में। और अब हमारे जो प्याज हम उनको अच्छे से ब्राउन कर लेंगे और साथ में इसको जो हमारा साग है ये खदक रहा है, इस टाइम पे थोड़ा बच्चों को दूर रखें, छींटे लग जाएंगे नहीं तो। और ये देखिए छोक इस तरीके से हमें अपने जो प्याज अब ब्राउन हो चुके हैं मेरे। अब सूखे मसाले, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, एक चौथाई चम्मच हल्दी और आधी चम्मच लाल मिर्च, सारी चीज़ें हम मसाले डाल देंगे। हाँ, क्योंकि हमारे जो प्याज है तैयार हो चुके हैं जी। और इसको अच्छे तरीके से हम भून लेंगे तीस से चालीस सेकंड के लिए, और धीमी आंच पे इस चीज़ का ध्यान रखें आप। और मसालों की बहुत ही अच्छी खुशबू आती है जब धीमी आंच पे भूनते हैं तो। और ये मेरा साग भी खदक के बिल्कुल देखिए तैयार हो चुका है। इसको पकते हुए लगा लो जी पंद्रह से बीस मिनट लग गई हैं, ज़रूर इतना पकाएं। ये देखिए हमारा साग कितना बढ़िया तरीके से घुट गया है एकदम, बिल्कुल भी ऐसा लग रहा है आपको जी ये मिक्सी में पीसे से जो साग बनता है उससे कम है, उससे बहुत ही लाजवाब है। जो पारंपरिक तरीका, असली तरीका साग बनाने का जी यो ही है, आप ज़रूर बनाइयो। हमने भी जी जिसने हरा साग बना लिया आ लिया ना तो जी सर्वगुण संपन्न हो गए। यह बात हम भी सुनते आए हैं, हरा साग बनाना बहुत ही मेहनत का काम है, पर जी मेहनत तो लगा है पर खाने वाला ना कति दीवाना हो जाए है साग का जब आप इस तरीके से साग बनाओगे तो। अब डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक, जो कि हम सबसे एंड में डालेंगे, और आप सब मिर्च और जी नून अपने स्वाद के हिसाब से डालियो आप जैसा आप खाते हो। अब इसको ढक के मैं द, दो मिनट के लिए पका लिया और ये देखिए बिल्कुल तैयार हो गया है। इसको मैं अब हिला लूँगी अच्छे से। ये देखिए कितना बढ़िया साग दिख रहा है हमारा, एकदम मुंह में पानी आ जाए। बस इस टाइम पे बच्चों को दूर रखें। अब मैं इसमें डाल लेंगे फाइनल तड़का जी, जो कि दो चम्मच देसी घी डाल लिया। आप घी की जगह रिफाइंड ऑयल या सरसों का तेल भी ले सकते हैं, पर मैं तो यूँ कहूँगी सरसों का तेल, देसी घी लियो जी। एक चम्मच सरसों के दाने डाल दिए मैंने इसमें, और ये तीन से चार हरी मिर्चें मैंने इस तरीके से दो भागों में काट ली है।
ऐसा करने से साग का जो स्वाद है ना जी, सौ गुना बढ़ जा है। बहुत ही लाजवाब साग बनता है। घी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये देखो जी, ये डाल दिया हमारा मैंने ऊपर से, और ये हमारा साग बिल्कुल तैयार है। देखिए कितना कसूता लगन लग रहा है, कति देखने वाले के मुंह में पानी आ जाए। और अगर वीडियो अच्छी लगे जी तो जी चैनल को सब्सक्राइब कर दियो, शेयर कर दियो और बेल आइकन साथ में ज़रूर दबाइयो ताकि जो बनाऊँ सबसे पहले आप दोहरा हुआ है। और जी कमेंट करके ज़रूर बताइयो कि आप कैसे बनाते हैं और आपको कैसा लगा। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद। कमेंट करके ज़रूर बताइए आपको कैसी लगी और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप लोगों के आशीर्वाद से ऐसे ही मैं वीडियोस बनाती रहूँ, शेयर करती रहूँ। जय राम जी की सारे भाण भाइयों ने।